दोस्तों सबसे पहले हमारा नारा concept is power, because concept is power. दोस्तों मैथ में हर क्यों का जवाब है, क्योंकि प्राकृतिक संख्या को प्राकृतिक संख्या क्यों कहा जाता है, प्राकृतिक संख्या से संख्या का क्या रिलेशन है। सारे ही रोटेशनल नंबर और इररोटेशनल नंबर मिलकर रियल नंबर बनाते हैं, लेकिन सारे रियल नंबर मिलकर इररोटेशनल नंबर नहीं बनाते। तो दोस्तों इन तक बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में, आज हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में टारगेट PCS। दोस्तों आज हम हमारा टॉपिक है number system, संख्या पद्धति। सबसे पहले हम बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में देखते हैं दोस्तों, जिसे मैंने शुरू ही बोला कॉन्सेप्ट is power. तो सबसे पहले हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए दोस्तों, ठीक। तो हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट में हम देखते हैं पहला natural number, natural number प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या, ठीक दोस्तों, प्राकृतिक संख्या के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे, ठीक। अब ये होता क्या है प्राकृतिक संख्या दोस्तों, आप कहीं भी कभी भी किसी से भी पूछिए कि नंबर क्या है, आप कभी भी किसी से भी पूछिए तो नंबर क्या है, वो अपना जवाब क्या देगा जानते हो दोस्तों, वो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इस प्रकार से हर कोई संख्या को ऐसे ही डिफाइन करेंगे। आप किसी से भी पूछ लीजिए दोस्तों, अगर मैं आपके हाथ में सुई चुभाऊं, अब बोलूँ कि number system बताओ नंबर कितने तक है, तो आप स्टार्ट करोगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ऐसे, क्योंकि जो अपने प्रकृति से निकलती है, जो शब्द प्रकृति से निकलती है, स्वयं से निकलती है, बिना रटे बिना कुछ किए, वो प्राकृतिक संख्या कहलाती है। इसलिए दोस्तों natural number जो है प्राकृतिक संख्या 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक दोस्तों, ये हो गई प्राकृतिक संख्या। अब देखते हैं whole number, जिसे पूर्ण संख्या के नाम से जानते हैं। whole number पूर्ण संख्या, ठीक दोस्तों, ये पूर्ण संख्या दोस्तों, पूर्ण संख्या तब कहलाता है जब कोई जीरो से स्टार्ट हो। जीरो से अगर स्टार्ट होता है 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9, क्योंकि दोस्तों जो natural number है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तक, लेकिन आगे बढ़ाने के आगे बढ़ाने के लिए हमें 2 नंबर की आवश्यकता पड़ती है। मान के चले 32,53,078, ठीक दोस्तों, 32,53,078 के लिए हमें 178, 32,53,178 के लिए ये जो जितने भी सारे नंबर हैं ये इन्हीं सारे नंबर से मिलके बना है दोस्तों। ठीक, तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो number system में है तो इसके आगे बढ़ाने के लिए हम जीरो की खोज किए दोस्तों, शून्य की खोज किए। और शून्य की खोज कौन किया था दोस्तों, आप लोग जानते हैं। ठीक, तो अब देखते हैं तीसरा हम इंटीजर नंबर, जिसे पूर्णांक के नाम से जाने जाता है। ठीक दोस्तों, इसमें क्या है इंटीजर जो नंबर में कि मैं एक दुकानदार हूं दोस्तों, मैं एक दुकानदार हूं और मैं किसी से 4 रुपये लिए, ग्राहक से अपने 4 रुपये लिए और उसे 4 रुपये दिए। ठीक दोस्तों, अब उसे मैंने डायरी में नोट कर लिया, 4 रुपये लिए और 4 रुपये दिए। लेकिन मैं ये कंफ्यूज में रहूँगा कि 4 रुपये जो मैंने लिए, ठीक, तो मैंने लिए कि उसको दिए, मतलब मैं 4 रुपये उससे लिया और 5 रुपये दिया। तो इन दोनों कंफ्यूजन को देखते हुए कि मैंने लिया कि मैंने दिया कि वो लिया कि मैं दिया, ये कंफ्यूजन को देखते हुए दोस्तों, ये कंफ्यूजन को देखते हुए प्लस और माइनस को ये इसमें पूर्णांक में ऐड किया दोस्तों। इसलिए ये -4 -3 -2 -1, ये +1 +2 +3 +4 के रूप में इसे लिया गया दोस्तों। ठीक है, तो ये हो गया आपका इंटीजर, जिसे पूर्णांक के नाम से हम लोग जानते हैं। अब देखते हैं दोस्तों इसकी प्राइम नंबर, अभाज्य संख्या। अब देखते हैं प्राइम नंबर, प्राइम नंबर अभाज्य संख्या। ठीक, इसमें क्या है, वे नंबर जो 2 से फैक्टर होते हैं, वे नंबर जो दो से फैक्टर होते हैं उसे प्राइम नंबर कहते हैं। या तो आसान शब्दों में ये कह सकते हैं, वे नंबर जो खुद एक से, वे नंबर जो खुद से, वे नंबर जो खुद से और एक से कटेगा उसे प्राइम नंबर कहेंगे। वे नंबर जो खुद से और एक से कटेगा उसे हम प्राइम नंबर कहेंगे। जैसे कि दोस्तों 2, ये 2 एक से भी कटेगा और 2 से भी कटेगा, ये खुद से भी कटा और ये एक से भी कटा, तो इसे हम प्राइम नंबर कहेंगे। और एग्जाम्पल देखते हैं 3, ये खुद से कट रहा है दोस्तों, ठीक, ये 3 एक से भी कट रहा है और खुद से भी कट रहा है, ठीक, तो इसे भी हम प्राइम नंबर लेंगे। अब देखेंगे 3 के बाद में 5, तो 5 भी खुद से कटेगा और एक से कटेगा, फिर 7, फिर 9, 9 नहीं होगा दोस्तों, ठीक, 9 3 से भी कट रहा है, खुद से भी कट रहा है, 1 से भी कट रहा है, तो ये 9 प्राइम नंबर नहीं होगा। 9 के 7 के बाद में सीधा 11 प्राइम नंबर होगा, क्योंकि 11 1 से कटेगा और खुद से भी कटेगा, ठीक, तो ये प्राइम नंबर हो गया 2 3 5 7 11, ठीक। बेसिक कॉन्सेप्ट समझिए, कॉन्सेप्ट is power दोस्तों, बेसिक कॉन्सेप्ट। तो सबसे पहले हमने ये चार चीज़ें सीखी कि नेचुरल नंबर, प्राकृतिक नंबर कहाँ से आया, कि हमारे जुबान से जो नेचुरल नंबर निकल रहा है, नेचुरल भाषा जो निकल रहा है, प्राकृतिक भाषा जो निकल रहा है, उसे हम लोग लिए गए हैं कि आप किसी से भी पूछे तो वो 1 से 2, 1 से स्टार्ट करता है, इसलिए नेचुरल नंबर का हम लोग यूज किए। होल नंबर में 0 से स्टार्ट होता है, इंटीजर में माइनस प्लस और बीच में 0 रहेगा। प्राइम नंबर अभाज्य संख्या में 2 3 5 7 11 से स्टार्ट होता है दोस्तों। अब देखते हैं कंपोजिट नंबर, जिसे संयुक्त संख्या के नाम से जानेंगे दोस्तों, ठीक। कंपोजिट नंबर, संयुक्त संख्या, ये हो गया दोस्तों। कंपोजिट नंबर वे होते हैं जो दो से ज़्यादा फैक्टर हो, जो दो से ज़्यादा के साथ में कटेगा। जैसे कि इस मैं एग्जांपल बताता हूँ, जैसे 4 हो गया दोस्तों, 4 देखिए 4 1 से भी कटेगा, 2 से भी कटेगा और 4 से भी कटेगा, मतलब 2 से ज़्यादा हो गया दोस्तों। 1 से भी कट रहा है, 2 से भी कटेगा और 4 से भी कटेगा, ठीक। ये हो गया कंपोजिट नंबर। और लेकिन जो मैंने प्राइम नंबर में जो बताया दोस्तों, उसे आप लोग याद करिएगा कि प्राइम नंबर में खुद से कटे और एक से कटे उसे हम प्राइम नंबर कहेंगे। और जो संयुक्त नंबर है, जिसमें दो से ज़्यादा से कटेगा, दो से ज़्यादा फैक्टर हो, उसे हम उसे हम सॉरी दोस्तों कंपोजिट नंबर कहेंगे। ठीक, तो इसमें 2 हो गए, फिर 4 हो गए, 6 हो गए, 8 हो गए, ये सब क्या है, कंपोजिट नंबर में है। जैसे कि 9 उसमें प्राइम नंबर में नहीं था, लेकिन 9 इसमें है। फिर 10, फिर 10 के बाद में हम लोग 11 नहीं लेंगे, 11 प्राइम नंबर में है, 12, ये हो गया आपका कंपोजिट नंबर। इसमें 1 2 3 नहीं आएगा दोस्तों, 1 इसमें 1 2 3 नहीं आएगा, 2 और 3 आपका प्राइम नंबर में चला गया दोस्तों। ठीक, 1 नंबर की एक अलग ही विशेषताएं हैं, इसकी अलग ही विशेषताएं हैं दोस्तों, इसलिए ये भी नहीं आएगा। इस जो कंपोजिट नंबर में 4 6 8 9 10 से स्टार्ट होता है दोस्तों। तो ये हो गया, बहुत आसानी से इसे समझ आएंगे दोस्तों। इवन नंबर जिसे सम संख्या के नाम से जानते हैं, ठीक ना। इवन नंबर बहुत इजी है, इसे आप लोग भी जानते होंगे। जो नंबर 2 से पूरा का पूरा डिवाइड हो जाए, 2 से पूरा का पूरा कट जाए, 2 4 6 8 10, ये नंबर इवन नंबर है। और ओड नंबर में क्या है, ओड नंबर में विषम संख्या, जो संख्या 2 से पूरा का पूरा ना कटे उसे हम ओड नंबर कहेंगे दोस्तों। 1 3 5 7 9, ये सब ये ओड नंबर हो गया। लेकिन मैंने शुरू में बताया दोस्तों रोटेशनल नंबर और इरोटेशनल नंबर जो कि रियल नंबर के रूप में है, रोटेशनल नंबर को रियल नंबर के रूप में जाने जाते हैं। तो इसके बारे में हम सबसे पहले वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, आप समझिए इसको, रोटेशनल नंबर, ठीक ना। रोटेशनल नंबर के बारे में, रोटेशनल नंबर को परिमेय संख्या के नाम से जानते हैं, परिमेय संख्या, ठीक दोस्तों, परिमेय संख्या। इसमें वे नंबर जो बट्टे के शकल में दिखाई दे, ठीक, वे नंबर जो बट्टे के शकल में दिखाई दे। लेकिन इसमें एक कंडीशन है। इसमें क्या कंडीशन है कि बी जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक, उसे परिमेय संख्या कहेंगे। मतलब वे नंबर जो बट्टे के रूप में हो लेकिन जो नीचे में जो है वो नीचे का भाग जीरो नहीं होना चाहिए, ये कंडीशन इसमें अप्लाई होता है। जैसे कि मैं आप लोगों को बताता हूँ, 1/3 ये परिमेय संख्या, 2/5 ये परिमेय संख्या, 0/2 ये भी परिमेय संख्या, लेकिन इसमें 2/0 अगर हम लेते हैं तो ये परिमेय संख्या नहीं होगा। समझिए दोस्तों, ठीक ना। अब देखते हैं इरोटेशन नंबर, जिसे हम अपरिमेय संख्या के कहते हैं। इसे हम not terminating और not repeating के नाम से जाने जाते हैं दोस्तों। Not terminating, not repeating, ठीक। जैसे कि मैंने परिमेय संख्या में बताया कि परिमेय संख्या को हम not terminating but repeating, इस परिमेय संख्या में एक बार इसे भी और समझ लीजिए परिमेय संख्या के बारे में। परिमेय संख्या में 10/3 को हम डिवाइड करेंगे तो 0.3333 रिपीट होते जाएगा। तो इसे हम क्या बोलेंगे दोस्तों, इस परिमेय संख्या को not terminating but repeating, ये रिपीट होते जा रहा है बट रिपीटिंग, ठीक दोस्तों, ये परिमेय संख्या। लेकिन जो अपरिमेय संख्या है not terminating और not repeating, ये रिपीट नहीं होगा दोस्तों, ठीक। काटने के बाद कुछ ना कुछ आएगा। जैसे कि हम पाई की संख्या की वैल्यू हम लोग लेते हैं 22/7, 22/7, लेकिन ये एक्चुअल नहीं होता, एक्चुअल नहीं होता, हम लोग अप्रॉक्सीमेट इसे मानते हैं। लेकिन ये पॉइंट पाई का जो वैल्यू जो होती है 3.14 3.14 1592 1592 4 1592465, ये सब पाई की वैल्यू है, लेकिन ये not repeating है दोस्तों, इसका लास्ट में एंड हो जाता है, तो इसलिए इसका not repeating कहलाता है। ये बट्टे में नहीं होता, तो इसलिए हम अपरिमेय में पाई, √2, √3 ये सब को हम अपरिमेय संख्या के रूप में जानते हैं। ठीक, अब हम लास्ट देखते हैं दोस्तों रियल नंबर। रियल नंबर जिसे वास्तविक संख्या कहते हैं। ठीक, अब रियल नंबर क्या है, देखिए सारा रोटेशनल नंबर और इरोटेशनल नंबर मिलकर रियल नंबर कहलाता है। ठीक, natural number, whole number, prime number, composite number, even number, odd number, जितने भी नंबर हैं ये सब मिलकर रोटेशनल नंबर कहलाता है दोस्तों। लेकिन इसमें क्या है, रियल नंबर में रोटेशनल नंबर के साथ साथ इरोटेशनल नंबर भी ऐड है। तो रोटेशनल और इरोटेशनल मिल के रियल नंबर कहलाता है, लेकिन रियल नंबर मिल के इरोटेशनल नंबर नहीं कहलाता दोस्तों। ये आप लोग याद कीजिएगा, अच्छे से समझिएगा। ठीक, तो ये आपको मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट बता दिया जितने भी। जैसा कि पहला क्वेश्चन मैंने आपको बता रहा हूँ दोस्तों, तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है, ठीक बीच वाली सम संख्या क्या होगी? ठीक बीच वाली सम संख्या क्या होगी? तो तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग निकालने के लिए दोस्तों हम तीन क्रमागत संख्या लेंगे, x लेंगे, x plus 2 लेंगे, ठीक, और एक और लेंगे x plus 4। तो हमारा पहला क्रमागत संख्या, दूसरा क्रमागत सम संख्या और तीसरा क्रमागत सम संख्या निकल आ गया। और इसके योग, इन सभी की योग कितना है दोस्तों, 24। तो हम इसे सोल्व करेंगे 1 1 2 3, मतलब 3x और 2 प्लस 6, तो कितना होगा 6 इक्वल टू 24। अगर 3x को हम 3x equal to 24 minus 6 से माइनस करेंगे तो हमारे पास निकल के कितना आएगा 18, और x को 18 डिवाइड बाई 3 करेंगे तो 6 होगा दोस्तों। इस 6 को इसमें क्या किया गया है, ठीक बीच वाली सम संख्या, मतलब 1 2 3, तो इस 1 और 3 के बीच में 2 नंबर है, तो 2 नंबर की ठीक बीच में x plus 2 को हम लेंगे तो 6 प्लस 2 इक्वल टू 8 नंबर आएगा आंसर में दोस्तों। ठीक, ठीक बीच वाली सम संख्या क्या होगी, मतलब 8 होगा। तो ये हो गया क्वेश्चन। और कुछ इस बार अलग टाइप का क्वेश्चन सोल्व करते हैं दोस्तों, जिसमें 5 क्रमागत विषम संख्याओं का योग 55 है, सबसे बड़ी विषम संख्या क्या होगा। और इससे पहले मैंने तीन क्रमागत सम संख्या के बारे में बताया था दोस्तों। तो इसमें सम संख्या और विषम संख्या दिया गया है। तो विषम संख्या में हमें ज्ञात होता है कि 1 3 5 7 9 और सम संख्या में 2 4 6 8 10 ये सब होता है दोस्तों। लेकिन इसमें क्रमागत विषम संख्या कहा गया है दोस्तों। क्रमागत विषम संख्या, क्रमागत विषम संख्या उसे कहते हैं जो क्रम के अनुसार में रहे, ठीक, जो क्रम के अनुसार में रहे उसे क्रमागत विषम संख्या कहते हैं। लेकिन क्रमागत विषम संख्या तो 1 3 5 7 9 होता है, लेकिन दोस्तों क्रमागत विषम संख्या में जो दो के निकटतम रहे, जो दो से निकटतम रहे उसे हम क्रमागत विषम संख्या कहते हैं। तो दो के निकटतम में हम x लेंगे दोस्तों और x plus 2 लेंगे और x plus 4 लेंगे, फिर x plus 6 और लास्ट लेंगे x plus 8, ठीक। तो ये दोनों सभी लोग दो के निकटतम दूरी पर है दोस्तों, इसलिए हम इसे विषम क्रमागत विषम संख्या के रूप में लिए हैं, जिसका योगफल कितना है 55 है। तो 1 2 3 4 5, ठीक दोस्तों। इसमें हम सॉल्व करने के लिए देखते हैं 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे 5x होगा और हमारा योगफल योग कितना है 25 55। तो x equal, sorry दोस्तों 5 टोटल 5x हो गया। अब 2 4 6 6 6 12 12 और प्लस 8 20 20 होगा दोस्तों, ठीक। अब देखेंगे कि हम 55 को लेंगे तो 5x में 55 माइनस 20 अगर होता है तो x equal to 35 divide by 5, तो x equal to हमारा क्या निकल के आया दोस्तों 7। लेकिन इसमें पूछा गया है कि सबसे बड़ी विषम संख्या क्या होगा, तो इसमें सबसे बड़ा विषम संख्या कौन है, तो x plus 8 है। तो x plus 8, तो x की वैल्यू में हम यहाँ पे 7 को पुट करेंगे और 8 7 8 इक्वल टू 15 होता है दोस्तों। ये आंसर आपका निकल के आ चुका है, ठीक। तो ये हो गया आपका बेसिक कॉन्सेप्ट दोस्तों कि आप इसे किस तरह समझ के सॉल्व करेंगे। अब एक और क्वेश्चन देख लीजिए जिसमें कहा गया है दो संख्याओं के वर्गों का योग 165 है, दोनों संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए यदि उनका योग 23 हो तो, ठीक 23 हो तो। दो संख्याओं के वर्गों का योग, मान के चलिए कोई भी संख्या के वर्गों का योग हम लेते हैं तो A square plus B का स्क्वायर का योग कितना है 165, ठीक दोस्तों, और ये उनका योग 23 है, तो इसी का योग मतलब a plus B का योग कितना है 23 है। तो इन दोनों को हम ये देखते हुए क्या ये हमारा a plus B के फॉर्मूला के बेस पे है दोस्तों, तो बिल्कुल सही, बिल्कुल है। A plus B का होल स्क्वायर इक्वल टू होता है a square plus b square plus 2ab, ठीक। तो हम इस वैल्यू को, इन दोनों के वैल्यू को क्या यहाँ पे पुट कर सकते हैं? हमारा सीधा मतलब ये है दोस्तों को put the value get the answer. हम इसकी वैल्यू को यहाँ पे पुट करेंगे और आंसर लेके आएंगे। तो a plus B का whole square equal to 23 होता है दोस्तों, 23 का स्क्वायर हो गया। अब a plus B के वैल्यू की जगह में हम 165 लेते हैं और प्लस 2ab, तो a और b जो है हमारा गुणनफल a into B 2 गुणित a गुणित b होता है दोस्तों, ठीक ना, इतना आप लोग समझ लीजिएगा। अब क्या है कि 23 का जो स्क्वायर है वो 529 होगा और 165 प्लस 2ab। क्या हम 2ab को इधर लाएंगे और 529 माइनस 165 करेंगे दोस्तों, तो हमारा कितना निकल के आएगा, हमारा 2ab equal to 364 निकल के आएगा दोस्तों, ठीक ना, 364। अब हम AB equal to 364 divide by 2 कर सकते हैं, ठीक ना दोस्तों, इतना तो होगा। फिर A और B का जो है वो 182, 182, 182 से ये पूरी तरह कटेगा, तो हमारा दोनों संख्याओं का गुणनफल a और b का गुणनफल, a और b का स्क्वायर जो था, दो संख्या थी, हमने a और b संख्या मानी तो उनके वर्गों का योग, इनके वर्गों का योग 165 है, और यदि इनका योग जो संख्या है इन दोनों संख्याओं का योग इतना है, तो हमने a plus B के होल स्क्वायर के थ्रू पे हमने इसको सोल्व किया और हम दो संख्याओं के गुणनफल के को हम लोग यहाँ पे ज्ञात कर लिए दोस्तों, ठीक। तो दोस्तों हमारा क्लास अभी यहीं के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, शेयर कीजिए और आप लोग अपने सभी दोस्तों को बताएं कि ये कि ऐसा ऐसा short trick हमें बनाने को मिल रहा है दोस्तों, ठीक ना। तो जल्दी से जल्दी दोस्तों शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, कमेंट्स में बताएं आप लोग को क्या और कि किस चीज़ के बारे में चाहिए। मैं जो शुरू में अभी जो मैंने बताया था शुरू में दोस्तों पाई के बारे में, जो 22/7 है, जिसे पाई इक्वल टू 3.14 के बेस में लेते हैं, इसके बारे में मैं इसका पूरा हिस्ट्री बता सकता हूं दोस्तों। अगर आप लोग को वीडियो अगर चाहिए पाई के हिस्ट्री के बारे में तो आप लोग हमें कमेंट्स में शेयर कमेंट्स कीजिए दोस्तों, और बताइए कि आप लोग को और किन किन टॉपिकों में वीडियो चाहिए। तो आज के लिए दोस्तों हमारा क्लास यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।